के बीते हुए पाँच दिन हो गए मैंने कभी ये न्यूज़ में देखा नहीं कि बाल दिवस में बाल को मतलब बालकों को या बालिकाओं को किस तरह से ये किया जाए मतलब सही रास्ता में लाया जाए, ऐसा कोई कार्यक्रम किसी भी स्कूलों में नहीं हुआ होगा। मैं जिस जिस कॉलोनी में रहता हूँ, वहाँ पर मैंने देखा है, कुछ बच्चियाँ हैं जो बाल दिवस के नाम पे फैंसी ड्रेस का कंपटीशन किया हुआ था स्कूलों ने। और मैं तो देखा मतलब कुछ कुछ जगह में तो ऐसा भी हुआ कि फुहड़ता वाला गाना चले, जैसे सोनू तेरी में जाने मन एक गाना लड़का जिसने, जिस बच्चे ने गाया था, वो गाना भी उस स्कूलों में चला है। मतलब आप स्कूलों का नाम मत लीजिए, लेकिन आपको ये देखकर हैरानी होगी ज़रूर कि बाल दिवस में क्या हो रहा है। सोनू तेरी जाने मन, ये गाना चल रहा है और उसमें बच्चे डांस कर रहे हैं। आप इमेजिन करिए, बाल दिवस है क्या? अब मतलब हैरानी लगेगी आपको जब ये सोचेंगे तो। तो बाल दिवस का दैट मीन मैं सोचता हूँ, जहाँ पर मेरे को लगता है कि बाल दिवस का एक्चुअल मीनिंग था बाल का विकास करना मतलब बालक बालिकाओं को विकास करना। किस किस तरह से विकास करना? इस तरह से नहीं, जिस तरह से अभी स्कूलों ने बना दिया फैशन शो के नाम पे बिजनेस करना नहीं, फैशन शो के नाम पे बिजनेस करना नहीं, किसी भी चीज़ के लिए उसको प्रेरित करना, बच्चों को एक अच्छी दिशा दिखाना, इस चीज़ के लिए। जैसे मैं बता रहा हूँ, बाल दिवस में अभी आप क्या कर सकते थे, पर्यावरण के प्रति सजग करवा सकते थे, बच्चों को बता सकते थे कि पेड़ पौधों का क्या इम्पोर्टेंस है, पृथ्वी किस तरह से कोरोना काल में ग्रसित हुई, क्यों हुई, आपने आपने स्कूल को बर्बाद करके रखा है, दो साल आपने बंद किया, अभी आप बिजनेस मॉडल लेके आ गए हो, बिजनेस पूरा मतलब बिजनेस ही मॉडल ले आए हो, तब फैशन शो करा रहे हो। अरे भाई अब का दो दो साल बंद रहा है स्कूल, अब तो लेके आते हैं आप, बताते हैं वहाँ पर कि फेस मतलब इन्वायरमेंट से मतलब पर्यावरण को किस तरह से बचाना है ताकि इस तरह का बीमारी कभी हो ना, ठीक है। अभी आप इमेजिन करिए, कुछ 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 तो हद हो जाती है स्कूलों में, जब आप देखेंगे बाल बाल विकास के नागे आगे में काला चश्मा लेके कुछ लड़कियाँ डांस कर रही है और आगे जो टीचर बैठे हैं या जो पीछे टीचर बैठे हैं, उनको लगता है कि नहीं हमारे स्कूल में बहुत अच्छा कार्यक्रम हो रहा है। अब जवाहरलाल नेहरू का फ़ोटो बनाकर या तो जवाहरलाल नेहरू जैसा ड्रेस बनाकर उसको आगे कर देते हैं, तब मेरे को ज़्यादा हैरानी होती है। मेरे को हैरानी तब होती है जब एक गुरु तेग बहादुर सिंह के दो बेटे जवाहर सिंह और फतेह सिंह का ये चीज़ का आप नाटक रूपांतरण नहीं करते हैं। कुंवर और एक है खुदीराम बोस, ये सब चीज़ का बाल न, ये नाटक रूपांतरण नहीं करते हैं। तब मेरे को हंसी आती है आपकी शिक्षा पद्धति पे कि आप किस दिशा में इसको बच्चों को लेके जा रहे हैं। आप काला चश्मा में डांस करा रहे हैं आगे लेके, ये कौन सा तरीका है, ये कौन सा बाल विकास है? आप उसको बताएं किस तरह से देश के देश के आज़ादी के लिए, देश के देश में अपना वर्चस्व बढ़ाने के लिए किस तरह से गुरु तेग बहादुर के दोनों बेटे फतेह सिंह जुझार सिंह नौ साल और सात साल की उम्र में जिस बच्चे ने, आप इमेजिन करिए, जिस बच्चे को जिस बच्चे को धर्म परिवर्तन के नाम पे दबाया गया, लेकिन उन्होंने अपना धर्म नहीं बदला और सिर पे मतलब दीवालों के ऊपर उनको ये कर दिया गया, चढ़ा दिया गया। आप इमेजिन करिए कैसा लग, कैसा होगी उसकी माँ, कैसा शिक्षा दिया होगा उसका माँ बाप, उसको देखिए। और हमारे आजकल के बच्चे क्या शिक्षा ले रहे हैं, आप देखेंगे यूट्यूब में ऐसे वीडियो भरे पड़े हैं जहाँ पर दो बच्चे हैं, एक बच्ची एक बच, एक बच्ची एक माँ के साथ डांस कर रही है।
अब बताइए सात आठ साल नौ साल ग्यारह साल की अगर लड़की होगी उसको उसकी माँ किस तरह की शिक्षा दे रहे हैं? मतलब डांस मतलब एक्चुअली इनडायरेक्टली पैसा केवल पैसा चाहिए सबको। ये नहीं कि मैं उस बच्चे को अच्छा शिक्षा दूँ। शिक्षा से महान बना जा सकता है डांस से महान नहीं बना जा सकता। डांस से कौन महान बना है? आप देख के देख लीजिए आपको लगता है कि ये चीज़ चल रहा है लेकिन एक्चुअल में ये सब घटिया है घटियापन है नंगा नाच है जो और कुछ नहीं है। आप अपना शरीर दिखा के पैसा कमा रहे हो।